जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RADIANT Army Academy के यूट्यूब चैनल पर। मैं Abhinav आपका दिल से अभिनंदन करता हूं। हम लोग Ram Singh Yadav गाइड में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज को डिस्कस करने वाले हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग साधारण ब्याज के कुछ कॉन्सेप्ट को समझते हैं जिससे हमारा क्वेश्चन सॉल्व होगा। चलिए सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा, एक टर्म आता है हमें आ, हमारे चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज दोनों में आएगा, मूलधन वर्ड आएगा। तो ये मूलधन क्या होता है कि जो राशि हम लोग उधार लगाते हैं या फिर उधार लेते हैं वही राशि मूलधन कहलाता है। और एक टर्म होता है ब्याज, जो स्पष्ट रूप से सवाल में लिखा हुआ रहेगा कि पाँच सौ रुपये ब्याज है, एक हज़ार रुपये ब्याज है, ये ब्याज के बारे में स्पष्ट रूप से लिखा रहेगा। जबकि मूलधन के बारे में स्पष्ट रूप से लिखा नहीं रहेगा कि वो मूलधन है। हमें सवाल पढ़कर समझना होगा कि अगर वो राशि उधार लगाया जा रहा होगा तो वो मूलधन होगा, और ब्याज के बारे में तो स्पष्ट रहेगा कि वो ब्याज रहेगा। उसके बाद एक होता है मिश्रधन। मिश्रधन को अमाउंट ए से डिनोट करते हैं इसको, और ये मूलधन को पी से डिनोट करते हैं। तो मिश्रधन के बारे में क्या होता है, मिश्रधन क्या होता है कि जो राशि ब्याज सहित वापस मिल जाए, मतलब टोटल इसमें मूलधन भी रहे। इस मिश्रधन में क्या होता है कि मूलधन भी रहता है, साथ ही साथ ब्याज भी रहता है, ये मिश्रधन होता है। सवाल में ये भी स्पष्ट रूप से लिखा नहीं रहेगा कि मिश्रधन है। जैसे ये लिखा रहेगा कि दो हज़ार रुपये हो जाता है, मतलब पाँच वर्ष में दस प्रतिशत की दर से दो हज़ार रुपये हो जाता है। दो हज़ार रुपये हो जाता है जैसे समझेंगे ये समझ जाएंगे कि भाई ये मिश्रधन दे रखा है। अगर ब्याज के बारे में कहेगा तो ब्याज तो स्पष्ट रूप से लिख देगा कि ब्याज दो हज़ार रुपये हो जाता है, लेकिन अगर ब्याज नहीं लिखे तो ये समझेंगे वो हमारा मिश्रधन है। अब ये कॉन्सेप्ट हमें ये समझना होगा कि जब भी सवाल में मूलधन दिया हुआ हो या फिर मूलधन पूछ रहा हो, वो हमेशा सौ प्रतिशत के बराबर हमें रखना होगा। ध्यान रखना है कि मूलधन हमेशा सौ प्रतिशत के बराबर रखना होगा। उसके बाद अगर ब्याज के प्रतिशत के रखने की बात करें तो ब्याज का प्रतिशत आर इंटू टी करना होता है। जितना दर दिया हुआ हो और समय दिया हुआ हो, उस दोनों को गुना कर लेंगे तो साधारण ब्याज का प्रतिशत निकल कर आ जाएगा। और मिश्रधन का प्रतिशत कैसे निकालते हैं, तो आर इंटू टी जो किया रहेगा उसी में हम लोग सौ को जोड़ देंगे तो ये हमारा मिश्रधन का प्रतिशत हो जाएगा। ये तीनों चीज़ें अगर हम लोग समझ लेते हैं तो साधारण ब्याज के सवाल को आसानी से हम लोग सॉल्व कर लेंगे। एक बार फिर से इसको रिपीट कर लेते हैं। मूलधन जब भी हमारा दिया रहे या फिर मूलधन पूछा जा रहा हो वो हमेशा सौ प्रतिशत के बराबर होगा। और साधारण ब्याज का प्रतिशत रखने की बात जब भी आए तो आर और टी को गुना कर लेंगे। आर हमारा दर है और टी हमारा समय है। और जैसे ही मिश्रधन के प्रतिशत के रखने की बात करेंगे तो मिश्रधन के प्रतिशत में क्या करेंगे, आर इंटू टी तो करेंगे करेंगे, साथ ही साथ उसमें सौ को जोड़ देंगे, ये हमारा मिश्रधन का प्रतिशत होगा। अब इस कॉन्सेप्ट को लेकर हम लोग आगे बढ़ते हैं और सवाल को सॉल्व करेंगे।
चलिए क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सबसे पहला सवाल हमारा है, अट्ठारह हज़ार चार सौ चालीस रुपये पर पंद्रह प्रतिशत वार्षिक दर से चार वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा। तो अट्ठारह हज़ार चार सौ चालीस रुपये पर मतलब अट्ठारह हज़ार चार सौ चालीस मूलधन है हमारा, और मूलधन कितने प्रतिशत के बराबर होता है, तो मूलधन हमेशा होता है सौ प्रतिशत के बराबर। तो अट्ठारह हज़ार चार सौ चालीस हो जाएगा सौ प्रतिशत के बराबर। अब ये देखते हैं हमसे पूछा क्या, जो पूछेगा उसी का प्रतिशत रखेंगे। हमसे पूछा है साधारण ब्याज, तो साधारण ब्याज का प्रतिशत कहाँ से आता है, आर इंटू टी से। आर और टी कितना हो जाएगा, पंद्रह चौके साठ, तो हम कहेंगे साठ प्रतिशत बराबर वॉट निकाल लेते हैं। अब इसको सॉल्व करने में कोना कोना कैंसिल नहीं करना है, ये बात हमेशा ध्यान रखना है, कोना कोना हमेशा गुना करना है। तो एक जीरो एक जीरो इसको ऊपर ऊपर कैंसिल कर लेते हैं, एक जीरो इसका कैंसिल कर लेते हैं। अब क्या बचा, इधर तरफ तो कुछ नहीं बचा, इधर तरफ कोने में क्या बच गया, अट्ठारह सौ चौवालीस गुना छः कर लेते हैं। अट्ठारह सौ चौवालीस गुना छः करेंगे क्या मिल जाएगा, ग्यारह हज़ार चौंसठ मिल जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग दो नंबर सवाल पर आते हैं, इसी तरीके से सवाल को सॉल्व करते हैं। तीन हज़ार रुपये की राशि को साधारण ब्याज की पाँच प्रतिशत की दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। तो ये तीन हज़ार रुपये की राशि, तो मूलधन हमारा कितना है, तो तीन हज़ार है। हम कहेंगे मूलधन अगर तीन हज़ार है तो तीन हज़ार किसके बराबर हो जाएगा, सौ प्रतिशत के बराबर, क्योंकि मूलधन हमेशा सौ प्रतिशत के बराबर होता है। अब हमसे पूछा क्या, साधारण ब्याज, तो साधारण ब्याज का प्रतिशत कहाँ से आता है, आर इंटू टी से। ये पाँच प्रतिशत और दो वर्ष दोनों को गुना कर लेते हैं, आर इंटू टी क्या हो जाएगा, दस प्रतिशत बराबर वॉट कर लेते हैं। फिर से दो जीरो दो जीरो कैंसिल हो गया, कोना कोना गुना करते हैं, तीस गुना दस क्या हो जाएगा, तीन सौ, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट तीसरे नंबर सवाल पर आ जाते हैं। क्वेश्चन है, यदि पाँच प्रतिशत वार्षिक के हिसाब से तीन वर्ष में साधारण ब्याज एक सौ अस्सी रुपये हो तो मूलधन क्या होगा। तो ये एक सौ अस्सी के बारे में क्या बोला है कि ये क्या है, साधारण ब्याज एक सौ अस्सी है। अगर साधारण ब्याज एक सौ अस्सी है तो प्रतिशत भी तो साधारण ब्याज का रखना पड़ेगा। साधारण ब्याज का प्रतिशत क्या होता है, आर इंटू टी। ये आर इंटू टी कर लेते हैं, पाँच गुना तीन पंद्रह प्रतिशत। अब जो पूछेगा उसी का प्रतिशत रखेंगे। हमसे पूछा है मूलधन क्या होगा, तो मूलधन का प्रतिशत क्या होता है, तो सौ प्रतिशत, सौ प्रतिशत बराबर वॉट निकाल लेते हैं इसको। तो इसको अगर कैंसिल करें तो पंद्रह से एक सौ अस्सी कट जाएगा बारह बार में, फिर कोना कोना गुना कर लेते हैं, बारह गुना एक सौ हो जाएगा बारह सौ, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अब हमारा सवाल है, यदि मूलधन चार सौ पचास रुपये हो, दर बारह प्रतिशत बारह प्रतिवर्ष हो और समय तीन वर्ष हो तो साधारण ब्याज क्या होगा। तो मूलधन कितना दिया है, चार सौ पचास। अगर मूलधन चार सौ पचास दिया है तो हम लोग जानते हैं जो चीज़ें दिया है उसका प्रतिशत पहले रख लेते हैं। मूलधन चार सौ पचास है और मूलधन का प्रतिशत होता है सौ प्रतिशत, ये चार सौ पचास सौ प्रतिशत के बराबर। अब जो पूछा उसका प्रतिशत रख देते हैं। हमसे पूछा है साधारण ब्याज, साधारण ब्याज का प्रतिशत आता है आर इंटू टी से, आर इंटू टी हो जाएगा बारह गुना तीन छत्तीस प्रतिशत बराबर वॉट निकाल लेते हैं इसको। तो जीरो से जीरो कैंसिल कर लेते हैं, ये जीरो से जीरो हो गया कैंसल, और फिर पाँच से इसको नौ बार में काट लेते हैं, पाँच से दस दो बार में, दो से छत्तीस को काट लेते हैं अठारह बार में। अब कोना कोना इधर बच गया नौ और गुना अठारह नमा एक सौ बासठ, ऑप्शन नंबर बी हो गया। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कितने वर्षों में कोई राशि पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से दोगुनी हो जाएगी? जब भी साधारण ब्याज में दोगुना तिगुना वाला सवाल आए, या तो उसमें हमसे दर पूछेगा या तो हमसे समय पूछेगा। ध्यान रखना, या तो हमसे दर पूछा जाएगा या तो समय पूछा जाएगा, ये दुगुना तिगुना वाले सवाल में, और वो भी साधारण ब्याज में। तो और इस वाले सवाल में कहीं भी साधारण ब्याज लिखा नहीं है तो ये समझेंगे साधारण ब्याज का ही सवाल है। चलिए अब इसमें करना है कि जितना गुना हो रहा हो, पहले तो देखना देखना है कितना गुना हो रहा है, दो गुना, जितना गुना हो रहा है उससे एक कम कर देना है, दो गुना हो रहा है तो एक कम कर दिए, हो गया एक गुना, उसके बाद एक सौ और बटे में अगर हमसे कितने वर्ष समय पूछ रहा है तो हमसे दर दिया हो रहेगा, उसी को रख लेंगे नीचे, रख लेते नीचे, एक कट जाएगा तो क्या आ जाएगा बीस वर्ष, ऑप्शन नंबर बी। इस तरीके से हम लोग सवाल को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग छः नंबर सवाल पर आते हैं। साधारण ब्याज छः प्रतिशत की दर से दो साल के लिए पाँच हज़ार रुपये का ब्याज क्या होगा? तो पाँच हज़ार रुपये का ब्याज पूछ रहा है, मतलब पाँच हज़ार रुपये का ब्याज, पाँच हज़ार रुपये हमारा मूलधन है और मूलधन किसके बराबर होता है, तो मूलधन हमेशा सौ प्रतिशत के बराबर हो जाता है। तो ये पाँच हज़ार बराबर है सौ प्रतिशत के। तो हमसे क्या पूछा, पाँच हज़ार रुपये का ब्याज, हमसे ब्याज पूछा है, तो ब्याज का प्रतिशत R into T, R into T छः गुना दो कर लेते हैं, बारह प्रतिशत बराबर वॉट. दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, तो कोना कोना गुना कर लेते हैं, तो पचास गुना बारह, बारह पच्चीस साठ, छः सौ, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए सात नंबर सवाल पर आ जाते हैं। हमारा सवाल है, सालाना पाँच प्रतिशत की दर से दो वर्ष के लिए बारह हजार रुपये का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? अब हमारा सवाल चक्रवृद्धि ब्याज का आ गया। ध्यान से समझना है, चक्रवृद्धि ब्याज में कई सारे कॉन्सेप्ट यूज करने होते हैं, सवाल के हिसाब से चक्रवृद्धि ब्याज में कॉन्सेप्ट चेंज होता रहेगा। पहले सिंपल सा समझते हैं, हमसे क्या बोला है, पाँच प्रतिशत की दर से दर हमें दे दिया है, दो साल के लिए दो वर्ष मिल चुका है और बारह हजार रुपये पर चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है, बारह हजार रुपये का चक्रवृद्धि ब्याज है। अब एक काम करते हैं, इसको कई तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, एक सिंपल तरीका समझते हैं। बारह हजार रुपये पर मतलब मूलधन बारह हजार दे दिया है, ध्यान से समझना है, मूलधन हमारा बारह हजार है, उसके बाद दर कितना है तो पाँच प्रतिशत। एक काम करते हैं, इस बारह हजार का पाँच प्रतिशत निकाल लेते हैं, तो ये एक साल का निकलेगा। बारह हजार रुपये का पाँच प्रतिशत, इसका मतलब क्या है, तो बारह हजार का हम लोग ये पाँच प्रतिशत मतलब पाँच बटे सौ निकालेंगे, क्या मिलेगा, बारह पच्चीस साठ छः सौ, मतलब ये पहले साल का ब्याज मिला छः सौ। अच्छे तरीके से समझना है, एक साल का ब्याज हो चुका है। अब हम आते हैं दूसरे साल में, फिर से दर तो यही पाँच ही प्रतिशत रहेगा और फिर एक साल का निकाल लेते हैं। अब क्या होगा, अब जो ये दूसरे साल वाला जो हम लोग निकाल रहे हैं, इस पर ब्याज बारह हजार का भी दर पाँच परसेंट लगेगा और छः सौ का भी पाँच परसेंट हमें देना पड़ेगा, यही चक्रवृद्धि ब्याज है। तो इस बारह हजार का पहले पाँच परसेंट निकाल लेते हैं तो हो जाएगा छः सौ।
फिर 600 का भी पाँच परसेंट निकाल लेते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर 600 का पाँच परसेंट सॉल्व करते हैं। 600 का पाँच परसेंट का ये जीरो से जीरो खत्म, छः पच्चीस तीस, तीस रुपये और लग जाएगा। मतलब दूसरे साल कितना लग गया, 630। पहले साल ब्याज 600 था, दूसरे साल ब्याज 630 था, दोनों मिलाकर कितना ब्याज हो गया, 1230। इस तरीके से हम इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए। और भी तरीके इसको बनाने के, लेकिन ये सिंपल कॉन्सेप्ट इस तरीके से हम लोग सॉल्व कर लिए। बाकी और क्या तरीका लगेगा, आगे सवाल आते जाएगा, हम लोग तरीका सीखते जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला सवाल हमारा है, कितने समय में चार हज़ार रुपये मूलधन पर बारह प्रतिशत वार्षिक दर से बारह सौ रुपये साधारण ब्याज प्राप्त होगा। अब आते हैं, हमें क्या बोला, कितने समय में। सबसे पहले तो हमसे समय पूछ दिया है। चार हज़ार रुपये मूलधन पर, मूलधन हमारा चार हज़ार है, तो हम जानते हैं कि मूलधन अगर चार हज़ार है तो मूलधन किसके बराबर, तो हम लोग जानते हैं मूलधन सौ प्रतिशत के बराबर होता है। आगे आते हैं तो बारह सौ रुपये साधारण ब्याज दे रखा है, तो एक काम करते हैं रुपये के नीचे ये बारह सौ रुपये रख लेते हैं और बारह सौ साधारण ब्याज है तो साधारण ब्याज का प्रतिशत रखना पड़ेगा। साधारण ब्याज का प्रतिशत होता है आर इंटू टी। आर मेरा कितना दे रखा है तो बारह और टी मेरे पास है नहीं तो बारह गुना टी कर लेते हैं, हो गया, सॉल्व कर लेते हैं अब इसको। तो एक काम करते हैं, दो जीरो से दो जीरो इसको कैंसिल करते हैं, एक जीरो से ये एक जीरो कैंसिल हो गया, बारह से एक सौ बीस कट जाएगा दस बार में, चार से दो, दो बार में, ये पाँच बार में। टी बराबर निकालते हैं, यहाँ पर है टी, क्या मिलेगा, टी को दो से गुना करेंगे, टू टी बराबर में क्या हो जाएगा, इधर तरफ है पाँच, तो टी बराबर क्या हो जाएगा, पाँच बटे दो, पाँच बटे दो का मतलब ढाई वर्ष, दो दशमलव पाँच वर्ष हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। आगे का हमारा सवाल फिर से चक्रवृद्धि ब्याज का सवाल है। चलिए देखते हैं, सवाल कह रहा है तीन साल के लिए, जिसमें पहले साल के लिए आठ प्रतिशत आठ प्रतिशत वार्षिक, दूसरे साल के लिए दस प्रतिशत और तीसरे वर्ष के लिए बारह प्रतिशत वार्षिक दर से छः हज़ार रुपये पर कितना चक्रवृद्धि ब्याज होगा। फिर से चक्रवृद्धि ब्याज का सवाल है और इसको सही तरीके से सॉल्व करना होगा आराम से, तब जाकर हमारा आंसर सही तरीके से निकल पाएगा। चलिए तो निकालते हैं। अभी थोड़ी देर पहले जैसे हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज निकाले थे वैसे ही निकालेंगे। क्या इसमें दिया है कि इस बार दर क्या है ना, अलग अलग है, आठ प्रतिशत है, दस प्रतिशत है और साथ ही साथ बारह प्रतिशत है। अब इसको कैसे सॉल्व करना है और साथ ही साथ क्या बोला, छः हज़ार रुपये पर, मतलब मूलधन हमें दे दिया है छः हज़ार रुपये। चलिए तो सबसे पहले हम लोग मूलधन को उठा लेते हैं। मूलधन हमारा है छः हज़ार रुपये। अब क्या हुआ, अब पहले साल का दर आठ प्रतिशत है, दूसरे साल का दस प्रतिशत है, तीसरे साल का बारह प्रतिशत है। ये ज़रूरी नहीं है कि पहले हम लोग आठ ही प्रतिशत ले, उसके बाद दस प्रतिशत ले, उसके बाद बारह प्रतिशत। तो अगर हम चाहे तो पहले बारह प्रतिशत भी ले सकते हैं, फिर दस प्रतिशत, फिर कुछ भी ले सकते हैं। काम करते हैं, पहले हम लोग दस प्रतिशत लेते हैं, क्योंकि छः हज़ार का दस प्रतिशत निकालना आसान होगा। छः हज़ार का हम लोग निकाल लेते हैं दस प्रतिशत। एक काम करते थोड़ा सा और स्पेस इसमें बना लेते हैं ताकि हमारा काम करना आसान हो।
चलिए, तो मूलधन हमारा है छः हज़ार और एक साल का रख लेते हैं हम लोग दस प्रतिशत से इसको निकालते हैं, दस प्रतिशत से निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, छः हज़ार का दस प्रतिशत। तो छः हज़ार का दस प्रतिशत थोड़ी देर पहले हम लोग निकालते हैं, छः हज़ार गुना दस बटे सौ करेंगे क्या मिल जाएगा, छः सौ रुपये। पहले साल का ब्याज हुआ छः सौ। अब आगे बढ़ते हैं, अब अगला दर लेते हैं आठ प्रतिशत। आठ प्रतिशत जैसे लेते हैं, अब निकालेंगे आठ प्रतिशत। अब ये आठ प्रतिशत निकालने का मतलब ये है इस छः हज़ार का भी आठ आठ प्रतिशत लगेगा और छः सौ का भी आठ प्रतिशत लगेगा, दोनों का लगेगा। तो इस छः हज़ार का आठ प्रतिशत निकालते हैं, आठ छः के अड़तालीस, चार सौ अस्सी रुपये। और इस छः सौ का भी आठ प्रतिशत निकाल लेते हैं, आठ छः के अड़तालीस रुपये, और इसको लेते हैं जोड़, आठ आठ चार बारह, पाँच सौ अट्ठाईस। दूसरे साल का ब्याज मिल गया पाँच सौ अट्ठाईस। अब आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग अब हम लोग क्या करते हैं, फिर से आगे बढ़ जाते हैं ये अगले साल पे। अब अगले साल का दर कितना है तो बारह प्रतिशत है। अब ये बारह प्रतिशत निकालते, ध्यान रखना है बारह प्रतिशत, छः हज़ार का भी बारह प्रतिशत, छः सौ का भी बारह प्रतिशत, ये पाँच सौ अट्ठाईस का भी बारह प्रतिशत लगेगा। यही है चक्रवृद्धि ब्याज, मतलब ब्याज पर भी ब्याज लगता जाएगा। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले छः हज़ार का बारह प्रतिशत निकालते हैं तो बारह छः के बहत्तर, सात सौ बीस आ जाएगा। फिर छः सौ का बारह प्रतिशत निकालते हैं तो बारह छः के बहत्तर आ जाएगा। फिर एक काम करते हैं, इस पाँच सौ अट्ठाईस का भी बारह प्रतिशत निकाल लेते हैं तो ये तो दशमलव में आ जाएगा। तो ये हो गया बारह अठे छियानवे का छः, बाकी हो जाएगा नौ, और बारह दूना चौबीस, चौबीस नौ हो जाएगा तैंतीस, तैंतीस का तीन बाकी तीन, और बारह पच्चीस साठ और तीन तिरसठ, नीचे एक सौ रहेगा तो एक अंक के बाद दशमलव। ये आप सही तरीके से निकाल सकते हैं। इस तरीके से पाँच सौ अट्ठाईस का बारह प्रतिशत ऐसे निकालेंगे और क्या किए पाँच सौ अट्ठाईस को बारह से गुना कर लिए, नीचे दो जीरो है तो दो अंक के बाद दशमलव लगा लिए। अब इन तीनों को जोड़ लेते हैं तो क्या मिल जाएगा, ये हो गया छत्तीस और ये तीन और दो पाँच, सात और दो नौ, नौ और छः हो गया पंद्रह, और यहाँ पर पंद्रह और ये आठ सौ पचपन, आठ सौ पचपन दशमलव तीन छः। अब तीनों साल का जोड़ लेते हैं, पहले साल का छः सौ, दूसरे साल का पाँच सौ अट्ठाईस और तीसरे साल का पाँच सौ पचपन दशमलव तीन छः। तो ये छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह आठ हो गया उन्नीस, उन्नीस सौ और अट्ठाईस और पचपन, अट्ठाईस और पचपन हो जाता है कितना, तो तिरासी, उन्नीस सौ तिरासी दशमलव तीन छः, ये हमारा टोटल ब्याज हो गया। तो ये ऑप्शन किस कहाँ पर है, उन्नीस सौ तिरासी, ये ऑप्शन नंबर ए में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा उत्तर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग ऐसे सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। बाकी तरीके और भी हैं, तो फिलहाल तो इस तरीके से हमारा काम आसानी से परसेंटेज कॉन्सेप्ट से ही हो रहा है तो इसको निकाल लेते हैं। बाकी और भी तरीका हम लोग आगे चक्रवृद्धि ब्याज में सीखते चलेंगे। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। अगले सवाल पर आने से पहले थोड़ा सा स्पेस बना लें, क्योंकि कुछ सवाल चक्रवृद्धि ब्याज का हमारा कैलकुलेशन वाला हो ही जाएगा।
चलिए नेक्स्ट दस नंबर सवाल पर आते हैं। अब हमारा सवाल है, एक धनराशि पर चार प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज से छः महीने के लिए एक सौ पचास रुपये ब्याज एक सौ पचास रुपये तो राशि ज्ञात करें। सिंपल सी बात है, दर हमें चार प्रतिशत दे दिया है, साधारण ब्याज की दर से छः महीने के लिए छः महीने का ब्याज दिया है एक सौ पचास, तो ये एक सौ पचास क्या है, तो ब्याज है। भैया एक सौ पचास अगर ब्याज है तो ब्याज का प्रतिशत रखेंगे, ब्याज का प्रतिशत होता है आर इंटू टी, आर हमारा है चार प्रतिशत और टी हमारा है छः महीना, छः महीना है ना, तो हमें तो वर्ष में रखना पड़ेगा। तो छः महीना का मतलब क्या होता है, छः महीना को वर्ष में बनाने के लिए बारह से लगा देते हैं, भाग लगा देते हैं, तो छः और बटे में हो गया बारह, कट जाएगा एक बटे दो, मतलब इसे भी आधा होता है, तो एक बटे दो रख लिए प्रतिशत। अब हमसे क्या पूछा है, वह राशि ज्ञात करें। वह राशि ज्ञात करने का मतलब हमसे मूलधन पूछा गया है, तो सौ प्रतिशत बराबर हो गया वॉट. दो से चार को काट लिए दो बार में और दो से एक सौ पचास को काट लिए पचहत्तर बार में, क्या बच गया पचहत्तर गुना एक सौ, क्या हो जाएगा पचहत्तर सौ, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगले ग्यारह नंबर सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक निश्चित धनराशि पर पाँच प्रतिशत की दर से दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज तीन सौ बीस रुपये है तो राशि ज्ञात करें। सेम इसी तरीके का सवाल है, हमसे साधारण ब्याज तीन सौ बीस रुपये दिया है। अगर साधारण ब्याज तीन सौ बीस है तो प्रतिशत भी साधारण ब्याज का रखेंगे और साधारण ब्याज का प्रतिशत आता है आर इंटू टी से, आर इंटू टी हो जाएगा पाँच गुना दो दस प्रतिशत। क्या हमसे पूछा है तो वह राशि ज्ञात करें, राशि ज्ञात करें मतलब वो हमसे मूलधन पूछ रहा है, तो सौ प्रतिशत बराबर हुआ, क्योंकि मूलधन का प्रतिशत हमेशा सौ प्रतिशत होता है। एक जीरो से एक जीरो खत्म हो गया, कोना कोना गुना कर लेते हैं, बत्तीस गुना एक सौ हो जाएगा बत्तीस सौ। चलिए नेक्स्ट बारह नंबर सवाल पर आ जाते हैं। बारह नंबर सवाल है, बारह सौ रुपये पर का एक मास का बीस प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज कितना ब्याज होगा। तो बारह सौ रुपये का हमसे मूलधन दे दिया है बारह सौ, अगर मूलधन बारह सौ है तो मूलधन का प्रतिशत कितना होगा सौ प्रतिशत, ये हो गया सौ प्रतिशत। हमसे क्या पूछा है कितना ब्याज होगा, हमसे ब्याज पूछा जा रहा है तो ब्याज का ही प्रतिशत रखेंगे। ब्याज का प्रतिशत कहाँ से आएगा, आर इंटू टी से। आर हमारा बीस है और टी क्या दिया है तो एक महीना, एक महीना तो इसको वर्ष में बनाना पड़ेगा, नीचे बारह रखना पड़ेगा। काम करते हैं नीचे जो बारह रहेगा उसको ऊपर भेज देते हैं और ये हो गया व्हाट, नीचे जो चीज़ आएगा उसको ऊपर भेज दिए। चलो अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। दो जीरो से दो जीरो खत्म हो गया, बारह से बारह खत्म हो गया, तो ब्याज क्या आ जाएगा, ब्याज आ गया हमारा यहाँ से बीस ही बचा ना, यहाँ तो कुछ बचा नहीं, इस कोने में कुछ बचा नहीं, तो बचा बीस, तो ब्याज हमारा हो जाएगा तो बीस रुपये ब्याज, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट तेरह नंबर सवाल पर आ जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलह हज़ार रुपये का दो वर्ष के लिए दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। फिर से क्या है, तो हमसे दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है। काम करते हैं परसेंटेज कॉन्सेप्ट से ही बना लेते हैं आसानी से, फिलहाल तो दस परसेंट है तो आसानी से ही बन जाएगा। ये सोलह हज़ार रुपये हो गया, सोलह हज़ार दस प्रतिशत का दर है तो ये रख लिए दस प्रतिशत का, पहले एक साल का निकाल लेते हैं। तो सोलह हज़ार का दस प्रतिशत निकाल लेते हैं, तो सोलह हज़ार का दस प्रतिशत दस बटे एक सौ करेंगे, दो जीरो खत्म हो जाएगा, क्या मिलेगा सोलह सौ, सोलह सौ। अगर किन्हीं को ये दिक्कत हो प्रतिशत कैसे निकालते हैं तो ये देख लें, ऐसे निकालते हैं। सोलह हज़ार का दस प्रतिशत के बदले नीचे दे दिए दो जीरो और ये कट गया तो एक सौ साठ गुना दस सोलह सौ, इस तरीके से आता है। फिर अगले साल क्या होगा, तो फिर ही दस प्रतिशत का दर है, एक साल के लिए फिर निकालते हैं। लेकिन यहाँ लफड़ा क्या है कि अब ये जो दस प्रतिशत का ब्याज आएगा इस पर भी आएगा, सोलह हज़ार पर भी आएगा और सोलह सौ पर भी आएगा। तो सोलह हज़ार का पहले दस प्रतिशत निकालते हैं सोलह सौ, और इस सोलह सौ का भी दस प्रतिशत निकाल लेते हैं, क्या मिल जाएगा एक सौ साठ, यहाँ रख लिए एक सौ साठ। तो सब मिलाकर दूसरे साल में हो गया सत्रह सौ साठ। तो टोटल दो साल का ब्याज देख लेते हैं, पहले साल का सोलह सौ और दूसरे साल का सत्रह सौ साठ, दोनों को जोड़ लेते हैं तो क्या हो जाएगा सात और छः तेरह, तेईस, तैंतीस साठ, तैंतीस साठ, तैंतीस साठ, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हो गया बी। भाई ये पेन क्यों नहीं चल रहा है, ऑप्शन नंबर बी हो गया। चलिए नेक्स्ट, अब थोड़ा सा तो स्पेस बनाना पड़ेगा। चलिए चक्रवृद्धि ब्याज के कॉन्सेप्ट को भी अगर सही तरीके से समझ ले तो आसानी से ही सवाल फिलहाल तो अभी तक सॉल्व होते जा रहा है। बाकी अगर कुछ और पूछेगा तो हम लोग फिर से कॉन्सेप्ट चेंज कर लेंगे, बाकी तो फिलहाल आसान सा ही पूछा जा रहा है। चलिए फिर से साधारण ब्याज है हमारा, मूलधन तीन हज़ार रुपये पर पाँच प्रतिशत वार्षिक और दो वर्ष तो साधारण ब्याज क्या होगा। तो मूलधन तीन हज़ार है, ये सवाल मेरे ख्याल से आपसे बन जाना चाहिए। मूलधन अगर तीन हज़ार है तो मूलधन का प्रतिशत रख लेते हैं, मूलधन का प्रतिशत होता है हमेशा सौ प्रतिशत। अब हमसे क्या पूछा है, साधारण ब्याज पूछा है, तो साधारण ब्याज का प्रतिशत रखते हैं कहाँ से, तो आर इंटू टी से। आर इंटू टी कितना है, पाँच गुना दो दस प्रतिशत बराबर वॉट. दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, कोना कोना गुना कर लेते हैं, तीस गुना दस हो जाएगा तीन सौ, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पंद्रह नंबर सवाल। अब हमारा सवाल है कि तेरह हजार रुपये पर दो प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से एक वर्ष बाद की राशि ज्ञात करें। एक वर्ष बाद की राशि, ये नहीं बोला एक वर्ष बाद का ब्याज, हमसे बोला एक वर्ष बाद की राशि ज्ञात करें, मतलब हमसे मिश्रधन पूछ रहा है, इसी बात को समझना होगा। तेरह हजार रुपये पर मतलब तेरह हजार रुपये हमारा मूलधन है, तो भैया हम जानते हैं कि तेरह हजार अगर मूलधन है तो तेरह हजार किसके बराबर, तो तेरह हजार हो जाएगा सौ प्रतिशत के बराबर। तो ये चीज़ें हम समझ गए कि लास्ट में हमसे क्या पूछ रहा है, लास्ट में हमसे मिश्रधन पूछ रहा है, क्योंकि एक वर्ष के बाद की राशि मतलब टोटल हमसे पूछ रहा है। मिश्रधन का प्रतिशत रखना पड़ेगा और मिश्रधन का प्रतिशत कहाँ से आता है, आर इंटू टी करके सौ जोड़ना पड़ता है। पहले तो आर इंटू टी कर लेते हैं, दो गुना एक हो गया दो और सौ जोड़ लेंगे तो हो जाएगा एक सौ दो प्रतिशत बराबर वॉट. अब इसको दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, कोना कोना गुना कर लेते हैं तो एक सौ तीस और एक सौ दो को गुना करते हैं तो क्या मिलेगा, जीरो तेरह नौ छब्बीस का छः बाकी दो तेरह एकम तेरह तेरह हज़ार दो सौ साठ, तेरह हज़ार दो सौ साठ ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग सोलह नंबर सवाल पर आते हैं। अब हमारा सवाल है मूलधन दस हजार पर दस प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा। तो मूलधन दस हजार स्पष्ट रूप से दे ही दिया है कि मूलधन दस हजार है, तो मूलधन किसके बराबर, सौ प्रतिशत के बराबर। अब हमसे क्या पूछा है, तीन वर्ष का साधारण ब्याज, साधारण ब्याज पूछा है, साधारण ब्याज का प्रतिशत R into T, R into T कितना हो जाएगा, दस दिया तीस प्रतिशत बराबर वॉट निकाल लेते हैं। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, कोना कोना बच गया तीस गुना सौ, तीन हजार ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं सत्रह नंबर सवाल पे। अब कैसा सवाल है भैया, कह रहा है सोलह सोलह सौ रुपये पर पच्चीस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज से तीन वर्ष का मिश्रधन क्या होगा। अब समझते हैं सही तरीके से अब क्या करना होगा। सोलह सौ रुपये पर पच्चीस प्रतिशत की दर से तीन वर्ष का मिश्रधन पूछा। अब हमसे मिश्रधन यहाँ पूछ दिया गया है और ये चक्रवृद्धि ब्याज है, ध्यान देना चक्रवृद्धि ब्याज। चलो परसेंटेज कॉन्सेप्ट से ही इसको फिर बनाते हैं। सोलह सौ रुपये है, तीन वर्ष का है, एक काम करते हैं पहले साल पर इसको पच्चीस परसेंट दे देते हैं। पच्चीस परसेंट का मतलब क्या होता है, पच्चीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे चार, पच्चीस बटे सौ मतलब एक बटे चार। तो सोलह सौ का एक बटे चार निकाल लेते हैं, सोलह सौ में चार से भाग लगा लेते हैं, क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा चार सौ। पहले साल का ब्याज मिल गया चार सौ। अब आते हैं दूसरे साल पर, फिर पच्चीस प्रतिशत दर लगेगा, एक साल का फिर निकालते हैं। अब ये पच्चीस प्रतिशत दर दूसरा वाला क्या है, तो सोलह सौ पर भी लगेगा और इस चार सौ पर भी लगेगा। तो इस सोलह सौ का पच्चीस परसेंट फिर निकालते हैं, क्या मिलेगा, चार सौ मिलेगा। फिर इस चार सौ का पच्चीस परसेंट निकालते हैं, चार सौ का पच्चीस परसेंट मतलब पच्चीस परसेंट का ही मतलब एक बटे चार और चार सौ में चार से भाग लगा लिए एक सौ, क्या आ गया पाँच सौ। अगर दिक्कत हो तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं, चार सौ का पच्चीस और बटे में रख लिए एक सौ, ये जीरो जीरो करके पच्चीस चौके सौ, या मुजमानी कर सकते हैं। दो साल का हो गया। अब तीसरे साल पे आते हैं, तीसरे साल फिर पच्चीस परसेंट लगेगा, लेकिन अब ये पच्चीस परसेंट किस पर, इस सोलह सौ पर भी लगेगा, चार सौ पर भी लगेगा, इस पाँच सौ पर भी लगेगा। तो इस सोलह सौ का पहले पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो क्या आएगा, चार सौ।
इस चार सौ का पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो क्या आएगा एक सौ, और इस पाँच सौ का भी पच्चीस परसेंट निकाल लेते हैं। पाँच सौ का पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट का मतलब एक बटे चार, पाँच सौ में चार से लगा लेते हैं भाग, तो दो से कट जाएगा दो सौ पचास और एक सौ पच्चीस बार में कट जाएगा। ये आ गया टोटल चार सौ, एक सौ, एक सौ पच्चीस हो गया छः सौ पच्चीस। अब तीनों साल का ब्याज मिला लेते हैं, चार सौ पहले साल का, दूसरे साल का पाँच सौ, तीसरे साल का छः सौ पच्चीस। तो पाँच और चार नौ और नौ और छः हो गया पंद्रह, पंद्रह सौ पच्चीस रुपये ब्याज हुआ। हमसे ब्याज नहीं पूछा, हमसे पूछा है मिश्रधन। मिश्रधन क्या होता है? तो ब्याज सहित जो वापस मिल जाए, तो ब्याज पंद्रह सौ पच्चीस तो मिलेगा मिलेगा, साथ ही साथ मूलधन भी मिलेगा सोलह सौ रुपये। तो इसको सोलह सौ भी दे देते हैं, तो क्या मिल जाएगा ये छः पाँच ग्यारह इकतीस पच्चीस, इकतीस पच्चीस ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बिना किसी फॉर्मूला के हम लोग इस तरीके से बाय कॉन्सेप्ट बिल्कुल आसानी से सॉल्व सवाल को कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। बाकी अगर आप चाहते हैं फॉर्मूला ही लगाना तो लगा सकते हैं, फॉर्मूला भी हम थोड़ी देर में इसका चर्चा या नेक्स्ट वीडियो में चर्चा हम लोग कर देंगे फॉर्मूला का भी, कि चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चन को किस फॉर्मूला से सॉल्व कर सकते हैं। फिलहाल तो आप विदाउट फॉर्मूला मजे ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। सोलह प्रतिशत साधारण ब्याज पर तीन वर्ष के लिए उधार लिया, ठीक है, ग्यारह हज़ार तीन सौ साठ रुपये तीन साल बाद लौटाया गया। क्या बोल रहा है, तीन साल बाद कितना लौटाया? तो ग्यारह हज़ार तीन सौ साठ, सब मिला के ग्यारह हज़ार तीन सौ साठ लौटा दिया। इसका मतलब भैया ये मिश्रधन है। तो भैया अगर ये ग्यारह हज़ार तीन सौ साठ अगर ये मिश्रधन है तो प्रतिशत भी मिश्रधन का ही आएगा। मिश्रधन का प्रतिशत कहाँ से आता है? तो आर इंटू टी करके सौ जोड़ देते हैं। तो आर इंटू टी करेंगे सोलह तिया अड़तालीस और सौ जोड़ देंगे एक सौ अड़तालीस प्रतिशत। तो उधार ली गई रकम, उधार ली गई रकम का मतलब हमसे मूलधन पूछ रहा है, सौ प्रतिशत बराबर आ जाएगा वॉट. ये तो पूरा पूरा कटेगा नहीं, तो चार से अगर इसको काटें, चार तिया हो गया बारह और ये सैंतीस बार में, और चार से इधर सौ कट गया पच्चीस बार में। सैंतीस से तो ये पूरा पूरा नहीं करिएगा दशमलव में, लेकिन दशमलव में ऑप्शन है नहीं। एक काम करते हैं अप्रॉक्स में इसको काट लेते हैं। सैंतीस से ग्यारह तीन सौ साठ को अगर हम लोग काटेंगे तो ये आएगा सैंतीस तिया एक सौ ग्यारह और ये जीरो, तीन सौ सात दशमलव समथिंग आएगा, तीन सौ सात दशमलव समथिंग, लेकिन दशमलव में तो ऑप्शन है ही नहीं, तो अप्रॉक्स में तीन सौ सात ही ले लेते हैं। तो कोना कोना गुना कर लेते हैं, तीन सौ सात और पच्चीस को पच्चीस सत्ते हो गया, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर का पाँच बाकी हो गया सात और पच्चीस तिया पच्चीस तिया पचहत्तर, और सॉरी ये आ जाएगा पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस सते एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर का पाँच बाकी हो गया सत्रह, सत्रह का सात बाकी एक और पच्चीस या पचहत्तर छिहत्तर छिहत्तर पचहत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि ऑप्शन हमारा पॉइंट में था नहीं, अप्रॉक्स में ही लिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अब हमारा सवाल है कितने समय में चार सौ पचास रुपये पाँच प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से पाँच सौ चालीस रुपये हो जाएगा। क्या बोला है, चार सौ पचास रुपये मूलधन हमारा है, तो ये चार सौ पचास किसके बराबर, तो मूलधन हमेशा सौ प्रतिशत के बराबर। अब क्या बोल रहा है कि चार सौ पाँच सौ चालीस रुपये हो जाएगा, मतलब ये है मिश्रधन। एक काम करते हैं, चार सौ पचास रुपये मूलधन है और ये सब मिला के पाँच सौ चालीस हो गया, तो कितना एक्स्ट्रा आया, तो चार सौ पचास और पाँच सौ चालीस नब्बे रुपये एक्स्ट्रा आया। नब्बे रुपये एक्स्ट्रा, यही हमारा एक्स्ट्रा क्या होता है, एक्स्ट्रा रुपये ही साधारण ब्याज होता है। एक काम करते हैं, चार सौ पाँच सौ चालीस ना रख के हम लोग नब्बे रख लेते हैं, इसलिए नब्बे रख लेते हैं। कैसे नब्बे आया, तो मूलधन और ये मिश्रधन, मिश्रधन में से मूलधन को माइनस कर लिया। ऐसे भी सोचते हैं ना कि चार सौ पचास रुपये मूलधन था और ये हो कितना गया पाँच सौ चालीस, कितना एक्स्ट्रा है, नब्बे एक्स्ट्रा आया, तो नब्बे एक्स्ट्रा है तो ये हमारा साधारण ब्याज है। और साधारण ब्याज का प्रतिशत रखना आसान होता है क्योंकि उसमें सिर्फ आर इंटू टी ही रखना होता है, और चक्रवृद्धि और उसमें क्या है मिश्रधन में hundred plus R into T रखना होता है। इसलिए थोड़ा सा लफड़ा से बचने के लिए क्या किए तो ये नब्बे ले लिए, नब्बे साधारण ब्याज है और साधारण ब्याज का प्रतिशत आर इंटू टी। आर मेरे पास कितना है तो पाँच प्रतिशत है और टी हमारे पास है नहीं जो हमसे पूछा गया है। हो गया, सॉल्व कर लेते हैं। तो ये कट जाएगा नौ पच्चीस पैंतालीस, पाँच से सौ कट जाएगा बीस बार में और पाँच से बीस कट जाएगा चार बार में। इधर कोना कोना कुछ बचा नहीं और इधर भी कुछ नहीं बचा, तो टी बराबर क्या आ जाएगा चार वर्ष, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए आज के लिए हम लोग नेक्स्ट आखिरी सवाल करते हैं बीस नंबर। अब क्या सवाल है, सवाल हमारा है एक निश्चित राशि आठ प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज से दो वर्ष में पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये हो जाती है तो वह राशि ज्ञात करें। अब उल्टा पड़ गया ये, अब क्या है ना, दर दे दिया है, दो वर्ष दे दिया और चक्रवृद्धि ब्याज है, ध्यान देना है कि चक्रवृद्धि ब्याज है, यही लफड़ा क्रिएट करता है। और पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये हो जाता है, सिर्फ ये नहीं बोला ब्याज पाँच हज़ार आठ सौ आठ सौ बत्तीस, ये नहीं बोला, ये सिर्फ बोला है पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये हो जाता है। इसका मतलब पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये हमारा मिश्र धन है, मिश्र धन है। तो हमसे पूछा वह राशि ज्ञात करें। अब एक काम करते हैं, अब फिर से एक नया कॉन्सेप्ट सीखते हैं। हमारा दर कितना है, अगर यही मूलधन दिया रहता तो भैया ये आसानी से काम हो गया रहता। आठ प्रतिशत, आठ प्रतिशत को हम लोग आठ बटे सौ लिख सकते हैं। चार से कट जाएगा दो बार में, चार से कट जाएगा पच्चीस बार में। अब एक काम करते हैं, इसको दो बटे पच्चीस आया, हम इसे लिख सकते हैं कि पच्चीस रुपये एक साल में क्या हो गया तो दो बढ़ गया, दो बढ़कर हो गया सत्ताईस।
पच्चीस रुपये एक साल में कितना हो गया, ये सत्ताईस कहाँ से आया, तो ये दो बढ़कर हो गया सत्ताईस। एक साल में हमसे पूछा है दो साल में, दो साल का निकालने के लिए क्या करते तो स्क्वायर, तीन साल का रहता तो कर देते क्यूब। ये तरीका किसी भी क्वेश्चन में अप्लाई कर सकते हैं। पीछे भी हम लोग जो सवाल बनाए उस पर भी आप ट्राई करके देख सकते हैं, एकदम आसानी से बनेगा ये भी। तो पच्चीस का स्क्वायर हो गया छः सौ पच्चीस और स्क्वायर करने का मतलब अब ये बन गया दो साल, और सत्ताईस का स्क्वायर हो गया सात सौ उनतीस। तो हम ये कहेंगे ये छः सौ पच्चीस हमारा मूलधन है और सात सौ उनतीस रुपये हमारा मिश्रधन है, और कितना एक्स्ट्रा आया, नौ में से पाँच गया चार और जीरो हो गया और एक सौ चार, एक सौ चार हमारा क्या है तो चक्रवृद्धि ब्याज है। अब आते हैं, हमारा पाँच हज़ार सौ बत्तीस मिश्रधन दिया और यहाँ से मिश्रधन सात सौ उनतीस, तो ये कहेंगे ये सात सौ उनतीस बराबर है, सात सौ उनतीस बराबर है पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस के। उसके बाद काम करते हैं, क्या कर लेते हैं, तो हमसे वह राशि पूछा, वह राशि का मतलब ये मूलधन पूछा है छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस बराबर व्हाट. सात सौ उनतीस को पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस से भाग लगा लेते हैं, नौ अट्ठे बहत्तर, ये कट जाएगा आठ बार में, आठ बार में कट गया, कोना कोना गुना कर लेते हैं, छः सौ पच्चीस गुना आठ, आठ पे चालीस का जीरो बाकी हो गया चार, आठ नौ सोलह, चार बीस का जीरो बाकी हो गया दो, आठ छः क्या अड़तालीस, अड़तालीस दो हो गया पचास, मूलधन निकल कर आ गया पचास, ऑप्शन नंबर ए। इस तरीके से हम लोग इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। बाकी इसका भी और तरीका है, मेरे ख्याल से ऐसे एक तरीका से हम लोग बना सकते हैं और दूसरा तरीका भी फॉर्मूला भी लगाएंगे उससे भी आसान ही पड़ेगा। तो आशा करते हैं कि आपको आज सारे कॉन्सेप्ट अच्छे लगे होंगे, नया कॉन्सेप्ट आपको, आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, क्वेश्चन समझ में आया ना आया, क्योंकि आपका वीडियो सॉरी आपका कमेंट हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। तो बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे कुछ सोशल मीडिया हैंडल हैं जैसे कि इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और टेलीग्राम है, और साथ साथ हमारे ईमेल भी हैं। अगर किसी तरह की क्वेरी हो तो आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, या फिर जी के जी एस किसी भी कोई भी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं हमसे। फिर तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।